मौद्रिक एवं राजकोशियनीती में वित्मंत्राले की भूमिका ये एक मेजर टॉपिक बचा हुआ है इंडियन पॉलिटी पेपर टू पार्ट ए में उसे आज हम कंप्लीट करेंगे ये जो टॉपिक है इसमें क्वेश्चन अलग तरीके से आ सकता है डारेक्ट क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि मौद्रिक एवं राजकोशियनीती में वित्मंत्राले की भूमिका बताए क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि मौद्रिक नीती क्या होती है राजकोशियनीती क्या होती है दोनों में डिफरेंस क्या होता है और दोनों में अलग-अल यानि अर्थ क्या होता है मौद्रिक पॉलिशी का इसकी आवश्यक्ता क्यों पड़ी इसके उद्देश क्या है इस मौद्रिक नीती के अंतरगत कौन-कौन से करण या क्या क्या कार किये जाते हैं क्या-क्या पॉलान युग में वित्य प्रवंदन के अंतरगत सरकार हैं आर्थि इस्थरी करण के ूं मांध्रिक नीती को लागू करूद्य इसको हमने यहां से start कर दिया ठीक अब मौद्रिक नीती का अर्थ क्या रहेगा वो हम बता देते हैं कि किसी भी देश के केंद्रिय वेंक द्वारा मौद्रिक यानि मौद्रा की सप्लाई साख मौद्रा एवं साख की आपूर्ती के लिए जो नीती बनाई जाती है उसको मौद्रिक नीती कहते हैं इसका कहीं बार मीनिंग आएगा वहां से आप देख सकते हैं फिर भी हम लिख देते हैं कि मौद्रिक नीती शे आश है एक का एक अपेक्षित इस्तर बनाए रखने के लिए जो नीती अपनाई जाती है उसी को हम मौदरिक नीती के नाम से जानते हैं ये इसका मीनिक हो गया ठीक इसके बाद अब हम देखेंगे कि इस मौदरिक नीती की आविश्यक्ता क्यों पड़ी क्यों ये बनाई जाती है पहला क अभी इसेरी आयमें व्रद्धी करने के लिए ना कि राष्ट्री आयमें व्रद्धी हो रही है इसलिए बनाए इसलिए बनाया जादर आ उससidedAL fool अगला हता है ब्यापार में व्रद्धी की रोए दे जब बढ़ 예요 उस समय मौद्रिक नीती या ऐसा बोलें कि व्याफार में व्रद्धी करने के लिए भी मौद्रिक नीती की आउशक्ता बढ़ती है ये चार मेजर कारण रहे जिनकी बज़े से हमें मौनेटरी पॉलिशी या मौद्रिक नीती को बनाना पड़ता है इसके बाद अब इस मौद्रिक नीती के उद्धेशी क्या है अबजेक्टिव क्या है परपश बताएं तो मौद्रिक नीती निर्माण के अनेक उद्धेशी होते हैं जिनका चैन शाबदानी पूर्वक किया जाता है संचेप में प्रमुप उद्धेश से इस प्रकार है पोजगार मेरे इसके लिए मौद्रिक नीती काम करेगी ठीक अगला अबजेक्टिव रहेगा मूल्यों में स्थिर्था बनाए रखने के लिए महंगाई ज्यादा ना बढ़े महंगाई उतनी रहे जितना की व्यक्ति खरीद सके इसलिए मौद्रिक नीती के आउश्यक्ता अगला अबजेक्टिव बीनिमय दर में इस्थिर्था बनाए रखने के लिए बीनिमय दर रेट ऑफ एक्षेंज डॉलर और रुपए अभी आप दो तीन दिन से न्यूज पढ़ते सुनते हैं कि रुपया अभी तक के सबसे निचले इस्तर पर चला गया यानि एक डॉलर क के लिए लगवग हमें 69 रुपीज देने पड़ते हैं तो रेट ऑफ एक्षेंज को इस्टेवलाइस करने के लिए भी मौद्रिक मीती पनानी पड़ती है फिर आता है देश के आर्थिक विकास के लिए आर्थिक विकास से मतलब है जादा से ज्यादा इंवेस्टमेंट हो ज्यादा से जला लोगों को भुजगार मिले बुकमरी की समश्या ना हो डवलप्मेंट विकास चलता रहे इसको मार्थिक विकास के नाम से जानते हैं इसके बाद आता है इस्थिर्ता आम इस्थिर्ता मतलब लगब लगब क्या हो आपकी एकॉनोमी में कहीं कोई क्रीमर आ कितनी होना चाहिए सप्लाई कितनी होना चाहिए लोगों के पास कितना वेंकों में पैसा तो इस चीज को मैसर करते हैं तटस्त मुद्रा नामत इंस्थिमेंट से तो इन आपजेक्टिव को पूरा करने के लिए मौद्रिक नीती बनाई जाती है मौद्रिक नीती के अंतरगत कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट का ध्यान रखा जाता है क्या करते क्या है इसके अंतरगत तो इसको हम समझ लेते हैं कि दो प्रकार के टूल अपनाए जाते हैं मौद्रिक नीती के अंतरगत पहला होता है जिसे हम होते हैं परिमानात्म या इस कोई बेंक और लेता है लॉंग टर्म के लिए तो जो पेमेंट करेगा व्याज का उसको हम बोलते हैं रेट आप इंट्रेस्ट विच वेंक पे टू रिजर्व इंडिया फॉर लॉंग टर्म बॉर लंबे समय के लिए जब अधिया जाएगा तब के लिए बैंक दर तो एक यह बेंक दर फिक्स करती फिर आता है ओपन मार्केट ऑपरेशन्स खुले बाजार की क्रियां यह भी इसका एक टूल बहता है और यह होती क्या है इसको तो हम एकॉनमिक्स में किलियर करी देंगे आपके सामने यहां यह पॉइंट आप रट लें नगद आरक्षित अनपाथ सी आरक्षितनपाथ सी आरकेश रिजर्ग रेशियो यह हैं वह हैं अमाउंट होता है जो प्रतेक बैंको एपर एंडी नेट डिमांड टाइम लाइविटी एंडी टीयल का उसको आर्वे के पास जमा करना पड़ता है ऐसा समझें कि बैंक के पास टोटल कितना कैस है उस कैस का एक सर्टेन पर्षेंट जैसा आर्वे डिकलेर करेगी उतना उसको आर्वे के यह जमा करना पड़ता है जैसे थ्री पर्षेंट सो रुपए का बैंक है तो तीन रुपए आर्वे को देना पड़ा है इसे हम बोलते हैं कैस रिजर्व रेशियो राइट इसके बाद दूसरा टूल होता है मौत्रिक नीती का उसे हम बोलते हैं प्रत्यक्ष साधन या डारेक्ट इंस्ट्रूमेंट के नाम से जानते हैं से क्वालिटेटिव टूल के नाम से भी जानते गुड़ात पहले वाले में कौंटिटी थी यानि नंबर थे और दूसरे में कौंटिटी नहीं थ आता है उस पर कुछ ध्यान देगी आर्विए के द्वारा नैतिक सुझाव मौराल सजेस्ट्स दे सकती है केंद्रिय बैंक बैंकों को ना कि बैंक जो लोन बाटती है किसानों को ज्यादा बाटे वीकर्स एक्संस को ज्यादा बाटे नहीं बाटेंगे तो क्या करेंगे मौरालिटी पर सुझाव दे दिया कि बैंकों को अभी सेक्टर को ज्यादा लॉन बाटना है तो इसको कहते हैं नेतिक सुझाव या मौराल सजेस्ट्स दाइट यह दो प्रकार के टूड़ हुए एक परिमानात में इसमें कुछ रेट रहेंगे दर रहेंगे बैंक रेट हो दोनों में इनकी भुमिका को देख लें सबसे पहले विकासील देशों की आर्थिक व्यावस्था में उदार मौद्रिक नीती अपनाई जाती है लिबरल मॉनेटरी पॉलिशी को फॉलोग किया जाता है लिबरल यानि नियम कानून बहुत ज्यादा पड़ोर नहीं होते और इस उदार मौद्रिक नीती के पलसुरू पॉंजी का प्रवा या सरकार से जनता की ओर होता है यानि पैसा कहां किधर जाएगा तो गवर्मेंट से किधर फुलो करेगा लोगों की ओर आम जनता की ओर आएगा या दूसरे सब्दों में हम कह सकते हैं कि खेंद्रिय बेंक से जनता की ओर पुंजी का प्रवा होता है जिससे विरोजगारी दूर करने नवीन आर्थिक क्रिया कलापों के लिए धनकी उपलब्दता बनी रहती है लोगों के पास पैसा ज्यादा रहता है तो वो कई सारे बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं यह विकासी देशों में ऐसी जनता के रखते हैं जिसमें पुंजी का प्रवा जनता से सरकार की और नीं फ्लोन आप यहां पैसा जनता से निकलते सरकार की ओर जाता है यह जहता tiare अत्रिक पूजी सरकार के द्वारा खींचली जाती है कैसे खींचली जाती है उन आपको कई प्रकार की चीज़ें उपलब्द करा दी जाए नहीं बैंक में फिक्स डेपॉजिट करना है पर रेट आप ज्यादा दिया जाए बॉंड इसू कर दें जिसमें व्याज की दर ज्या आएं मौद्रिक नीती और राजकोशिय नीती में अंतर क्या होता है डिफ्रेंस बिट्विं मॉनेटरी और फिस्कल पॉलिशी और लास्ट वाला रहेगा वित्त मंत्रालई की भूमी का मौद्रिक एवन राजकोशिय नीती तो अगले लेक्चर में हम इन तीनों बची वी